भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता अजय यादव के बयान का कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता गुड्डू मिश्रा ने दिया जवाब। कहा कि भाजपा के प्रवक्ता अजय यादव ने जो राहुल गांधी के ऊपर आरोप लगाए हैं, वह अपने गिरेबान में झांक कर देखें कि उनको एवं उनके परिवार को कांग्रेस पार्टी ने क्या-क्या नहीं दिया। वहीं उन्होंने कहा कि जब कांग्रेस की सरकार थी, उनके पिता अपेक्स बैंक में थे, तब उन्होंने घोटाला किया था, जिसका आपराधिक प्रकरण भी दर्ज हुआ था। ऐसे लोग राहुल गांधी जी के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि वह पिछड़ा वर्ग एवं दलितों आदिवासियों को नेतृत्व नहीं देते। तो ऐसे ना समझ वक्ताओं को बताना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी ने इस देश की नींव रखी है एवं कांग्रेस पार्टी ने देश को बहुत कुछ दिया है। चाहे आदिवासी हो, दलित हो या पिछड़ा वर्ग हो या अन्य, सभी को कांग्रेस पार्टी की सरकार ने सभी को साथ लेकर देश को आगे बढ़ाया है।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो उन्होंने कहा कि एक दो तीन दस, ये दस तक की जो गिनती गिन रहे हैं वो बिल्कुल सही कह रहे हैं, इसलिए कि खरगापुर विधानसभा में उन्हें एक हज़ार और बारह सौ वोट प्राप्त हुए, इसलिए उनको एक हज़ार तक की गिनती याद है। और उनका कहना ये है कि पिछड़े वर्ग को प्रतिनिधित्व नहीं देती है कांग्रेस, तो मुझे लगता है कि इन जैसा अज्ञानी व्यक्ति ये भूल गया है। इनके दादाजी बहुत लंबे समय तक कांग्रेस से विधायक रहे हैं और विधायक रहने के बाद इनके परिजनों को जिला पंचायत में भी कई जगह कई बार मौका मिला है और जिले की कांग्रेस कमेटी के जिलाध्यक्ष भी इनके परिजनों को बनाया गया है। फिर भी ऐसी ओछी मानसिकता वाले व्यक्तियों को मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये भारतीय जनता पार्टी में कोई ऐसे प्रवक्ता नहीं है। इसमें अगर सुधांशु त्रिपाठी या सुधांशु त्रिवेदी जी का कोई बयान राहुल गांधी जी के लिए आता तो एक बार सोचनीय विषय था। इन जैसे अज्ञानी व्यक्ति ऐसे बातों का इस्तेमाल करके और केवल मनगढ़ंत बातें रखते हैं। राहुल गांधी के चरणों की धूल को न हम पा सकते हैं और न ऐसे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता पा सकते हैं। रहा सवाल किसी के ऊपर कीचड़ उछालना आसान है, अपनी गिरेबान में झांक करके यदि ये प्रवक्ता जी देखें तो मुझे लगता है ज़्यादा अच्छा होगा। ये मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी में प्रवक्ता के पद पर थे और बहुत लंबे समय तक इन्होंने, इनके परिवार ने कांग्रेस का शोषण किया है। इनके पिताजी अपेक्स बैंक में रह कर के मध्य प्रदेश में बहुत एक नंबर का घोटाला किया है, जिस पे इनके पिताजी के विरुद्ध मामला भी दर्ज हुआ है और अभी वर्तमान में मुझे लगता है वो लंबित भी है। तो ऐसे व्यक्ति यदि राहुल गांधी जी जैसे जो हमारे कांग्रेस पार्टी के शीर्ष नेता हैं, हमारे सबकी आन बान शान हैं, वो यदि उनके ऊपर कटाक्ष करेंगे तो निश्चित है कि मैं ज़िले के प्रवक्ता होने के नाते और ऐसे व्यक्तियों को मुंह तोड़ जवाब देने का काम करता हूँ। और मैं ये भी आपके चैनल के माध्यम से ऐसे अज्ञानी प्रवक्ताओं से कहना चाहता हूँ कि यदि उन्हें ज़्यादा कांग्रेस पार्टी की बुराई करने का शौक़ है तो मैं तीन दिन और तीन रात उनके साथ शास्त्रार्थ और डिबेट करने के लिए तैयार हूँ। जिस खुले चैनल पर, चाहे बंसल चैनल हो और उनके जो भी जितने चैनल हैं उन पर सब पे बुला करके वो हमसे खुले रूप में डिबेट कर सकते हैं और मैं इनको एक एक अक्षर सा जवाब दे सकता हूँ। बस इन जैसे अज्ञानी व्यक्तियों के साथ यही समस्या है कि जब तक ये जिस दल में रहते हैं उसी दल का शोषण करते हैं और उस दल में से हटने के बाद उस दल की बुराई करते हैं। ये इनके परिवार की परंपरा है और इनके बस की कुछ नहीं रह गया है।
टीकमगढ़ जतारा से UD NEWS के लिए लाली झा की रिपोर्ट।